हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाने वाले हैं breadpakoda. आज ब्रेड का पकोड़ा बनाएंगे हम अफ्तार के लिए। आप चाहें तो इस रेसिपी को होली में भी बना सकते हैं। ऐसे ये बहुत अच्छा लगता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे, इसका स्टफिंग जो कि हम इसके अंदर डालेंगे। और ये बहुत tasty सा पकोड़ा बन के रेडी होता है। और इस मसाले को ना तो हम भूनेंगे ना कुछ करेंगे। तो यहाँ पे मैं कुछ आलू ले रही हूँ, ये छोटे साइज़ के आलू है इसलिए दस बारह शायद आलू होंगे। इसमें डाल दिए हैं हरी मिर्ची दो और प्याज डालेंगे और धनिया पत्ता डालेंगे बारीक बारीक काट के। और दो गाजर था जिसको कि मैं कद्दूकस कर ली हूँ। अब सभी को डाल दिए हैं और इसमें नमक डाल दिए हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। कुछ मसाले सूखे हुए जैसे कि हल्दी पाउडर, ये है काली मिर्च का पाउडर और ये है भुना हुआ जीरा, लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच डालेंगे हम और डालेंगे यहाँ पे मीट मसाला। अब यहाँ पे डाल दूँगी मैं चटपटा फ्लेवर के लिए, आपके पास आमचूर पाउडर है वो डालें या फिर आप चाट मसाला डालें। और मैं इसमें गरम मसाला डाली थी इससे पहले। अब सभी को हम मिक्स कर लिए हैं। अब इसे साइड में रखते हैं और यहाँ ब्रेड के पीसेस ले लिए हैं, जैसे कि छः सात पीसेस हैं ब्रेड के, आपको जितना बनाना है आप उतना ले सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, उसका घोल रेडी करेंगे पहले। तो यहाँ पर एक बाउल में एक कप में ले ली हूँ बेसन और एक कप हम डालेंगे चावल का आटा। अगर आप इसे चावल के आटे के साथ मिक्स करके बनाएं ना तो ये बहुत क्रिस्पी बनते हैं। कुछ सूखे हुए मसाले जैसे हल्दी और काली मिर्च का पाउडर, भुना हुआ जीरा, लाल मिर्च का पाउडर और यहाँ पे मैं डालूँगी गरम मसाला डाल दी हूँ और ये है कसूरी मेथी। इसके जगह पे धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। आप नमक डाल दिए टेस्ट के अकॉर्डिंग और डालेंगे मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है उसे डाल देंगे एक पिंच। अब सभी को डालने के बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस घोल को रेडी करेंगे हम। तो थोड़ा थोड़ा सा करके डालेंगे और इसे पतला नहीं, ना तो ज़्यादा गाढ़ा ना पतला, मीडियम साइज़ का हम घोल रेडी कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये घोल जो हमारा है वो रेडी हो गया है। और उधर गैस पे मैं कढ़ाई को रखी हूँ तेल को गर्म होने के लिए, वो हो रहा है। और इधर जो ब्रेड के पीसेस है ना, वो हम इतना एक ब्रेड का एक नहीं बनाएंगे, हम इसे दो पार्ट में काट देंगे सभी ब्रेड को। और कुछ का तो आप इस तरह दो पार्ट में करके बना सकते हैं क्योंकि ये बड़े साइज़ के ब्रेड थे। और आप चाहें तो एक ब्रेड का चार पीस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं कुछ को रखी हूँ दो पार्ट में, एक पीस ब्रेड का, और कुछ को मैं चार भाग में कर दी हूँ क्योंकि ज़्यादा बड़े बड़े और फिर घर में अगर खाने का है ना सिर्फ अपने ही, तो आप बड़े बड़े रख सकते हैं, नहीं तो ऐसा आप मेहमान वगैरह को सर्व कर रहे हैं या फिर कहीं और पे, तो थोड़ा सा छोटे छोटे ब्रेड पीसेस बनाए अच्छा लगता है, मिनी मिनी।
तो यहाँ पे मैं इसमें मसाले भर दी हूँ बीच में, सभी में भर देंगे इसी तरह करके चम्मच लेंगे, जितना भी ले, आधा चम्मच, एक चम्मच, जितना भी अटे तो डाल देंगे और अच्छी तरह से फैला लेंगे। उसके बाद दूसरा ब्रेड इसके ऊपर चिपका देंगे। इसी तरह करके सभी पीसेस हम रेडी कर लेते हैं। उधर गैस पे तेल को रखी हूँ जो कि गर्म हो चुका है। तो वो मीडियम फ्लेम पे गर्म करेंगे तेल को। यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी पीसेस थे हमारे सब रेडी हो गए हैं ब्रेड के स्टफिंग के साथ। और इधर हमारा घोल भी रेडी है। तो अब इसमें डिप करेंगे और तेल में छोड़ते जाएँगे और इसे हम पका लेंगे अच्छी तरह से। दोनों तरफ़ से उलट पलट करके क्रिस्पी होने तक बनाएँगे। आप इसे चावल के आटे के साथ बनाए ना, बहुत अच्छा लगता है। एक बार ट्राई आप लोग ज़रूर से कीजिएगा। और अगर नहीं है तो चावल के आटे की जगह पे सूजी का भी इस्तेमाल करें, लेकिन सूजी अगर मोटे वाले सूजी है तो आप थोड़ा सा मिक्सी में उसे चला लें। अगर पतले वाले हैं फिर भी आप चला लें उसे, थोड़ा पाउडर बना लें उसका छान के उसके बाद डाल दें। बहुत अच्छा ये snacks बन के रेडी होता है या फिर ब्रेड चॉप बन के रेडी होता है। आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए जो हमारे ब्रेड हैं वो बन के रेडी हो गए हैं और बाकी जो बचे हैं सभी को इसी तरह करके और डाल के हम बना लेते हैं। तो मैं तो मैं तो इसे अफ्तार के लिए बनाई थी। आप चाहे तो इसे होली में बना सकते हैं या फिर घर पे मेहमान वगैरह आए हैं या फिर अगर शाम को आपको हल्की फुल्की भूख की जगह पे बनाना है चाय के साथ तभी भी बना सकते हैं। ये बहुत अच्छा snacks नाश्ता रहता है, tasty भी बहुत रहता है। तो ये था मेरा आज का रेसिपी। आप लोग को कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा और अगर अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिएगा और हाँ, वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। नए दोस्त चैनल पे आते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइएगा ताकि आगे का रेसिपी आप देख सकें। तो कैसा लगा रेसिपी आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और हाँ, मैं रिप्लाई करने की पूरा कोशिश करती हूँ। रमज़ान में अभी टाइम नहीं मिल रहा है और वीडियो में थोड़ा लाइट कम है, इसके लिए।